कल के दिन प्रॉमिस किया और आज के दिन कंप्लीट करके दिखा दिया, क्योंकि जो लोग कल के दिन मेरे भरोसे पे जुड़ गए थे Telegram ग्रुप पे, कल कहा था ना मेरे भाई की एक जैकपॉट लेवल में देने वाला हूं। अगर आपने अभी तक मेरे फ्री वाले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज्वाइन टेलीग्राम बोल के लिखा हूं, उस लिंक को क्लिक करके अभी कभी ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आप क्लियरली देख सकते हैं 10:10 पे मेरा मैसेज आता है और दिन का ये पहला मैसेज है कि 48,000 लेवल अगर बैंक निफ्टी ब्रेक करता है। देखिए होने से पहले 47,949 पे मार्केट था, 50 पॉइंट ऊपर जाने से पहले ही बोल दिया कि भाई 2-5 मिनट का अगर कैंडल क्लोज करता है तो हमें कॉल खरीदना है 48,000 के ऊपर। क्लियर है जो है लाइव मार्केट में है। उसके बाद क्या था मेरे भाई, जैसे ही लेवल ब्रेकआउट किया, यहां पे भी अगर आप कॉल खरीदते ना, सिर्फ ये दो कैंडल पे आपको 100 पॉइंट मिलता। अगर आप यहां पे भी सेटिस्फाई नहीं है तो देखिए मेरे लेवल ब्रेकआउट करने के बाद पूरे दिन दोस्तों मार्केट अपसाइड का रैली चलता गया, 268 पॉइंट का मोमेंटम दिया है दोस्तों। यही होता है जैकपॉट, वो भी लाइव मार्केट में, सब लाइव मार्केट में होता है। ये होने से पहले बोलता हूं दोस्तों, होने से पहले ड्राइंग करके बोल देता हूं। जो सेल का लेवल दिया था वो तो एक 5 मिनट का कैंडल तक क्लोज नहीं दिया, लेकिन जो बाइंग का लेवल दिया था दोस्तों वो प्रॉपर रूल के हिसाब से सस्टेन हुआ और जैकपॉट बना यार आज के दिन। मतलब मैं कुछ भी नहीं कहना चाहता, आप जाइए एक लॉट पे भी काम करते, दो लॉट पे, यार दो कैंडल काफी था दिन बनाने के लिए। बाकी तो आप मैं काउंट भी नहीं कर रहा हूं, वो तो लोगों को पता है दोस्तों, लोगों ने एंजॉय किया, जाके ज्वाइन कर लीजिए फ्री वाले ग्रुप। कल के दिन सेंसेक्स में क्या होने वाला है हम देखने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि यार आप बोलोगे भाई ट्रेडिंग व्यू का चार्ट नहीं लगाते हो क्या? यार ट्रेडिंग व्यू को पता नहीं क्या हो गया है। पहले आपको सबको पता है 2 महीने से कितना अच्छा काम दे रहा था, आजकल चार्ट वहां पे खुलता भी नहीं। तो यार कहीं ना कहीं हमें लाइक यहाँ पे जीरोधा पे ही काम चलाना पड़ता है, तो एक दिन के लिए काम चला लीजिए। तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आज के दिन यार इतना अच्छा बैंक निफ्टी का लेवल दिया हूं, उसके लिए मैं आपसे एक चीज बस मांगता हूं, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए और प्लीज जाके फ्री वाले ग्रुप पे जुड़ जाइए। आप पूछोगे ये वीडियो पे सेंसेक्स का एक्सपायरी स्पेशल वीडियो है दोस्तों, ओनली सेंसेक्स का एनालिसिस करने वाले हैं, कौन सा हीरो जीरो बनेगा, ऑप्शन चेन पे भी एनालिसिस हम करने वाले हैं। आप पूछोगे फिर भाई निफ्टी बैंक निफ्टी फिर निफ्टी, वो तो यार एक घंटे बाद आ जाएगा ना यार, आप लोग सब्सक्राइब करके रख लो, बाकी आप मेरे पे छोड़ दीजिए। इसीलिए मैं कहता हूं एक घंटे बाद सेकंड वीडियो डाल दूंगा, प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए दोस्तों ये शुरू करते हैं, ठीक है। आ जाते हैं दोस्तों सेंसेक्स का पहला प्लान, ध्यान से सुनिए। और हाँ, और एक बात, जो भी लोग कमेंट नहीं करते यार कमेंट कर लिया कीजिए। आज सुबह सबको रिप्लाई मिल गया ना, आपने अगर कोई भी कॉल पुट लिया है, मैं क्लियरली बोलता हूं कि प्लीज कमेंट कीजिए, मैं हर एक पर्सन का रिप्लाई देता हूं, ऑनेस्टी के साथ हर दिन रिप्लाई देता हूं। आज तक कभी ऐसा हुआ ही नहीं कि मैं इग्नोर कर दूं दोस्तों, सबका रिप्लाई देता हूं, तो प्लीज आप कमेंट कीजिए, ठीक है। तो देखिए कल के दिन के लिए पहला व्यू ये है कि अगर मार्केट या फिर सेंसेक्स फ्लैट या फिर गैप डाउन खुला थोड़ा सा, उसके बाद दोस्तों अगर साइडवेज रहा एंड then 72,000 ये अगर ब्रेकआउट करता है ना मेरे भाई, कॉल बाय कर सकते हैं। यहां से आपको 300-400 पॉइंट का अपसाइड का मूव देखने को मिल सकता है। इसके पीछे क्या रीजन है आप क्लियरली देख सकते हैं। 15 मिनट का चार्ट में यूज कर रहा हूं। 72,000 का लेवल देखिए दोस्तों, कहीं ना कहीं यहां से पहली बार रिजेक्शन लिया, मार्केट डाउनफॉल दे दिया। दूसरी बार अगर आप देखोगे दोस्तों यहां पे कहीं ना कहीं टच किया, यहां से अच्छा खासा डाउनफॉल मोमेंट दे दिया। इवन आज के दिन भी अगर आप देखोगे क्लोज दिया है यहाँ पे। तो सिंपल बात रखते हैं दोस्तों कि यार ऑलरेडी अगर आप देखोगे यहाँ पे एक बार, यहाँ पे दो बार और यहाँ पे कहीं ना कहीं तीन बार टच हो चुका है। एक रेजिस्टेंस है जो कि तीन बार इस एरिया को टच कर चुका है और यहाँ से बार बार प्राइस रिजेक्ट हो चुका है। तो सिंपल बात है, और 72,000 एक राउंड लेवल भी है, तो रेजिस्टेंस है प्लस राउंड लेवल है। तो कल के दिन फ्लेट या फिर थोड़ा सा गैप डाउन खुल के साइडवेज होके 72,000 अगर ब्रेकआउट कर देता है दोस्तों, इसके बाद हम कॉल ही खरीदेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों पूरे के पूरे। अब बात करते हैं पुट का कि भाई पुट का क्या हाल चाल है। देखिए कल के दिन मैं सिंपल व्यू रखना चाहता हूं। अगर कल के दिन मार्केट फ्लेट या फिर गैप डाउन खुल के साइडवेज होके अगर मान लेते हैं दोस्तों ये जो लेवल निकल के आ रहा है, ये लेवल निकल के आ रहा है 71,621, नोट कर लीजिए दोस्तों 71,621 के नीचे अगर आएगा लेवल तब जाके कहीं ना कहीं हमें डाउन साइड का व्यू देखने को मिलेगा, यानी कि पुट बाय करेंगे, सिंपल सी बात है। क्योंकि अगर आप देखोगे दोस्तों क्लोज दिया था कल के दिन सेंसेक्स यहाँ पे 71,250 के आसपास, आज कहीं ना कहीं अगर आप देखोगे खुल गया गैप अप, तो सिंपल बात है ये गैप रहा अभी पेंडिंग। तो कल के दिन अगर दोस्तों कहीं ना कहीं गैप डाउन खुल के साइडवेज होके उसके बाद अगर ये लेवल ब्रेक डाउन कर देता है, जो लेवल निकल के आ रहा है दोस्तों 71,620 के आसपास, वो लेवल अगर ब्रेक डाउन कर देता है, इसके नीचे सस्टेन करता है, तो अच्छा खासा उसे स्पेस भी मिलेगा डाउन साइड मूव होने के लिए। दूसरी बात पता है क्या है कि पहले से ये एक रेजिस्टेंस था, आज सीधा ये रेजिस्टेंस के ऊपर मार्केट खुला तो अब सपोर्ट बन चुका है, तो इस सपोर्ट के नीचे जब तक नहीं जाएगा तो यार हम कहीं ना कहीं पुट बाय नहीं करेंगे। क्लियर हो गया दोस्तों। अब बात करते हैं बहुत अलग सा व्यू, और वो अलग व्यू क्या है मैं अभी आपको डिस्क्राइब कर देता हूं दोस्तों। कहां गया रेक्टेंगल, यार मिल गया हमें। तो यहां पे मैं आपके सामने एक जोन ड्रॉ करना चाहूंगा दोस्तों। ये जोन शुरू होता है यहां से, यहां से लेके यहां तक, परफेक्ट। तो आप थोड़ा सा देखिए ध्यान से, इस चीजों को समझिए। कल के दिन अगर गैप अप खुला तो क्या होगा, पहले मैं आपको नोट करवा देता हूं दोस्तों। ये अगर आप नोटिस करेंगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पे क्या है दोस्तों, एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस है। ये जोन पे आप फोकस कीजिए, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है जहां से कहीं ना कहीं मार्केट अच्छा खासा नीचे गिरा है, ठीक है। और उसके बाद अगर आप देखोगे उसके ऊपर ये तो एक तगड़ा और भी बड़ा रेजिस्टेंस है। एक बार इस एरिया को टच किया रिजेक्शन, दूसरी बार टच किया था दोस्तों रिजेक्शन, इवन तीसरी बार कहीं ना कहीं टच किया तो इतना बड़ा रिजेक्शन। तो मान लेते हैं कल के दिन सीधा इस रेजिस्टेंस एरिया के आसपास अगर मार्केट खुल गया तो सिंपल बात है दोस्तों, यहाँ पे जो भी लोग सेल करके बैठे हैं, सब सेलर लोग यहाँ पे एक्टिव है ना, ठीक है। तो दोस्तों जैसे ही गैप अप खुलेगा क्या होगा, ये सेलर लोग डेफिनेटली मार्केट को नीचे लेने की ही कोशिश करेंगे और मार्केट को धकेल देंगे, तो यहाँ से मार्केट नीचे आ जाएगा। उसके साथ साथ क्या होगा कि जो भी लोग यहाँ पे आज के दिन कॉल बाय करके गए, इवन लास्ट मोमेंट का भी थोड़ा बुलिश कैंडल बना, कॉल बाय करके गए होंगे, BTST जो भी लोग लेके गए होंगे, कल के दिन क्या होगा, अगर गैप अप खुला तो उनको प्रॉफिट दिखेगा। वो आज अगर वो कॉल बाय करके गए हैं तो कल प्रॉफिट दिखेगा, तो अपना कॉल पोजीशन को वो एग्जिट करेंगे। तो सिंपल बात है दोस्तों, कहीं ना कहीं वहां से आपको मतलब बाय वाला पोजीशन एग्जिट करेंगे तो सेल में कन्वर्ट होगा, मार्केट आपको नीचे की तरफ आता हुआ दिखेगा। तो सीधी सीधी बात है दोस्तों कि यार इतना बड़ा रेजिस्टेंस ये ऊपर अवेलेबल है और ये एक प्रॉपर रेजिस्टेंस लेवल है दोस्तों, यानी कि रेजिस्टेंस जोन है। तो कल के दिन गैप अप खुला तो एम पैटर्न देखते हैं सेल करेंगे, खुलते ही नीचे आया फिर लोअर लो बनाया, ऐसे सपोर्ट टूटता हुआ दिखा, तब भी दोस्तों हम सेल करेंगे। क्लियर हो गया। अब चले जाते हैं और एक व्यू पे कि यार कल के दिन गैप डाउन खुल गया तो क्या होगा, ये आखिरी व्यू है, उसका तो ऑप्शन चेन पे जाएंगे। देखिए गैप डाउन खुल गया तो यहाँ पे नोटिस कीजिए क्या है, यहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं सपोर्ट है, क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे अच्छा खासा एक सपोर्ट है। उसके पीछे जाके भी देखोगे तो ये एक सपोर्ट एरिया है दोस्तों, मतलब पहले रेजिस्टेंस था बट साइड होकर ब्रेकआउट दिया तो अब सपोर्ट बन चुका है। तो कल के दिन अगर गैप डाउन खुला तो सिंपली ये सपोर्ट से मार्केट उछल जाएगा। तो कल गैप डाउन खुलते ही डब्ल्यू पैटर्न बनते ही हम दोस्तों बाय करेंगे या फिर हायर हाई देखते ही हम बाय करेंगे। सिंपल बात है, गैप डाउन खुला तो बाइंग के बारे में ही सोचेंगे। क्लियर हो गया। 71,908 पे क्लोज दिया है दोस्तों सेंसेक्स। अब आ चुके हैं सेंसेक्स के ऑप्शन चेन पे, ये हमारे कॉल राइटर, ये हमारे पुट राइटर एंड 71,900 के आसपास क्लोज दिया है दोस्तों लाइक सेंसेक्स। तो यहां पे ऊपर की अगर मैं लेवल की बात करूं 72,000, पता था यही होने वाला है, 72,000 एक राउंड लेवल है और वहां पे दोस्तों कहीं ना कहीं 3,14,000 से ज्यादा कॉल राइटर बैठे हैं मेरे भाई। 72,000 के लेवल पे, 72,100 के लेवल पे 2,08,000। तो क्लियरली लेवल पता चलता है सबसे हाईएस्ट कॉल राइटिंग हुआ है 72,000 के लेवल पे। तो कल के दिन वही मैंने टेक्निकली भी वही लेवल आपको बताया, कल के दिन 72,000 के ऊपर गया, शॉर्ट्स कवरिंग रैली चालू हो जाएगा, क्योंकि ऊपर जितने भी कहीं ना कहीं कॉल राइटर बैठे हैं दोस्तों उतने में उतना मजबूती तो दिखाई नहीं दे रहा है। 72,300 पे 2,77,000, उसके नीचे 1,97,000। तो अगर आप देखोगे तो 1 2 3 4 5 6 6 7 कॉलम को अगर आप देख लोगे आगे का स्ट्राइक प्राइस, तो सबसे ज्यादा कॉल राइटर तो 72,000 पे है, 3,14,050 से ज्यादा कॉल राइटर। तो 72,000 अगर टूटा तब जाके हमें कहीं ना कहीं अपसाइड का मूव देखने को मिलेगा, यानी कि शॉर्ट्स कवरिंग आएगा। नीचे की अगर मैं बात करूं दोस्तों तो 71,800 पे ही सबसे ज्यादा पुट राइटिंग देखने को मिल रहा है, जहां पे कहीं ना कहीं 3,96,430 से ज्यादा पुट राइटर बैठे हैं 71,800 पे। उसके नीचे अगर आप देखोगे 3,02,000, उसके नीचे 3,06,000, उसके नीचे 3,10,000। तो सिंपल बात है, ये सब भी अगर आप देखोगे दोस्तों तो इन सब में यानी कि जो पुट सेलर हैं, जो सपोर्ट क्रिएट करते हैं, जो स्ट्राइक प्राइस है नीचे ही दोस्तों, मतलब एक ही लेवल है जहां पे सबसे ज्यादा पुट राइटिंग हुआ है, वो है 3,96,000, जो कि 71,800 का लेवल है। जैसे यहाँ पे 72,000 के लेवल पे सबसे ज्यादा कॉल राइटिंग हुआ था, ठीक वैसे यहाँ पे 71,800 के लेवल पे 3,96,000 पुट राइटिंग हुआ है। तो 71,800 एक सपोर्ट है, अगर ये सपोर्ट टूट जाता है दोस्तों अच्छा खासा हमें डाउनफॉल देखने को मिल जाएगा। क्लियर हो गया। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, जाके फ्री वाले ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और यार सब्सक्राइब करके जाइए, क्योंकि एक घंटे बाद में फिर से आ रहा हूं दोस्तों निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस लेके। Thank you so much, take care, bye, और अपने मम्मी पापा को हमेशा प्यार दीजिए।